योगासन Bhujangasan. इस आसन में शरीर की आकृति फन उठाए हुए सर्प जैसी बनती है, इसीलिए इसको Bhujangasan कहा जाता है। विधि: भूमि पर बिछे हुए कंबल पर पेट के बल उल्टे होकर लेट जाएं। दोनों पैर और पंजे परस्पर मिले हुए रहें। अब दोनों हथेलियों को कमर के पास ले जाएं। सिर और कमर ऊपर उठाकर जितना हो सके उतने पीछे की ओर मोड़ें। नाभि भूमि से लगी रहे। पूरे शरीर का वजन हाथ के पंजों पर आएगा। शरीर की स्थिति कमान जैसी बनेगी। मेरुदंड के आखिरी भाग पर दबाव केंद्रित होगा। दृष्टि को आकाश की तरफ स्थिर करें। 20 सेकंड तक यही स्थिति में रखें। बाद में धीरे-धीरे सिर को नीचे ले आएं। हर रोज एक साथ 8 से 10 बार ये आसन करें। लाभ: Bhujangasan से व्यक्ति चिरंजीवी, शक्तिमान एवं सुदृढ़ बनता है। ज्ञान तंतु बलवान बनते हैं। पीठ में रहने वाली तमाम खराबियां दूर होती हैं। पेट के अंगों को शक्ति मिलती है। कब्ज दूर होता है। छाती और पेट का विकास होता है। शरीर में स्फूर्ति आती है। हृदय मजबूत बनता है। इस आसन से मेरुदंड लचीला बनता है। पीठ में स्थित कुण्डलिनी शक्ति जागृत करने में ये आसन सहायक है।